नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। National means cum merit scholarship यानी कि NMMS परीक्षा 2023 की विज्ञप्ति जारी की गई है। ShalaDarpan Portal के माध्यम से जो विद्यालय लॉगिन होता है उसके माध्यम से बीस नौ दो हज़ार बाईस से तीस नौ दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन माध्यम से इसके जो आवेदन होंगे वो किए जाएंगे। राजकीय विद्यालय में कक्षा आठ में अध्ययनरत जो भी विद्यार्थी कक्षा आठ में पढ़ रहे हैं उनका आवेदन किया जा सकता है। इस परीक्षा में चयनित पात्र विद्यार्थी को नियम अनुसार बारह हजार रुपये प्रतिवर्ष की दर से चार साल तक की छात्रवृत्ति दी जाएगी, यानी कि प्रत्येक वर्ष बारह हजार रुपये उस बच्चे को दिए जाएंगे। और इसकी जो परीक्षा तिथि है वो होगी सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस। इसके लिए हेल्पलाइन नंबर भी दे रखे हैं, कोई समस्या आती है तो हम बात कर सकते हैं। राजस्थान के कुल चौवन सौ इकहत्तर विद्यार्थियों को NMMS परीक्षा योजना के अंतर्गत बारह हजार रुपये की दर से चार वर्ष तक की छात्रवृत्ति दी जाती है और यह केंद्र की एक छात्रवृत्ति योजना है। अब इसके जो पात्रता और मापदंड है वो नवीनतम है, वो एक बार देख लेते हैं। कक्षा सात में राजकीय विद्यालय से पचपन प्रतिशत प्राप्तांक सहित स्पष्ट उत्तीर्ण और कक्षा आठ में राजकीय विद्यालय में ही अध्ययनरत विद्यार्थी, यानी कि कक्षा सात में तो उसके पचपन परसेंट से ज़्यादा होने चाहिए और आठवीं कक्षा में भी वो सरकारी विद्यालय में ही बच्चा पढ़ना चाहिए। माता पिता की वार्षिक आय साढ़े तीन लाख से कम। ऐसे ही यह जो छात्रवृत्ति है चार साल के लिए दी गई है, तो आगे भी बच्चा लगातार पास होना चाहिए और कक्षा दस में साठ परसेंट उसको मिलने चाहिए और साथ में जो एस सी एस टी के बच्चे हैं उनको पाँच परसेंट की इसमें छूट दी गई है। और जो नवोदय विद्यालय के केंद्रीय विद्यालय के छात्र छात्राएं हैं वो इस योजना के पात्र नहीं होंगे। कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दे रखे हैं। छात्रवृत्ति में चयन होने के बाद में कक्षा नौ में राजकीय विद्यालय में प्रवेशित एनएसपी पोर्टल पर आवेदन इसका होगा और कक्षा नौ उत्तीर्ण करने के बाद दस ग्यारह बारह में एनएसपी पर नवीनीकरण कराना होता है, तो ये नवीनीकरण जो होगा वो हर साल होगा। विद्यार्थी का आधार कार्ड, विद्यालय रिकॉर्ड और बैंक डिटेल में कोई मिसमैच नहीं होना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ें हो जाती हैं। और हर साल यदि वेरिफिकेशन नहीं करेगा बच्चा, नवीनीकरण नहीं करेगा तो उसको अपात्र माना जाएगा। विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन नवीनीकरण के बाद विद्यालय स्तर और जिला स्तर पर वेरिफिकेशन निर्धारित तिथि में पूरा करना है। तो इसमें वर्क फ्लो चार्ट दिया गया है कि किस किस प्रकार से बच्चे को लाभान्वित किया जाएगा। आगे जो इसके मेन मेन चीज़ें हैं वो एक बार देख लेते हैं। इसके उद्देश्य बताए गए हैं। छात्रवृत्ति, इसमें जो आरक्षण है एस सी और एस टी का, उसका भी सोलह और बारह परसेंट सीटें इसमें आरक्षित की गई हैं और जो दिव्यांग श्रेणी के बच्चे हैं उनके लिए तीन प्रतिशत आरक्षण इसमें व्यवस्था की गई है। पात्रता और मापदंड हमने देख लिया, कौन पात्र नहीं होंगे।
इस परीक्षा का आयोजन नवंबर में प्रस्तावित है, जैसा कि पहले ही हमने चर्चा कर ली है। अब इसका जो पेपर का जो मॉडल होगा वो एक बार हम देख लेते हैं कि इसमें दो भाग होंगे और दोनों भागों में नब्बे नब्बे क्वेश्चन होंगे जिनको 180 मिनट में हमको हल करना होगा, जिसमें मानसिक परीक्षा और शैक्षिक योग्यता परीक्षण इसमें किया जाएगा। और यदि कोई बच्चा विशेष आवश्यकता है तो उसको 30 मिनट का अतिरिक्त समय भी दिया जाएगा। क्वेश्चंस जो सारे होंगे वो मल्टीपल चॉइस होंगे, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे और उनका स्तर भी कक्षा सात और आठ के स्तर का ही होगा। तो ये जो छात्रवृत्ति है वो मेरिट बेस पे होती है। शुरू के जो बच्चे मेरिट में आएँगे उनको ही छात्रवृत्ति मिलेगी, लेकिन इसमें न्यूनतम अंक भी बताए गए हैं चालीस प्रतिशत और जो एस सी एस टी के बच्चे हैं उनके लिए बत्तीस प्रतिशत होने ही चाहिए। बाकी की जो डिटेल्स हैं वो सामान्य हैं, वो सभी लोग जानते ही होंगे। स्कीम के, स्कीम में राज्य का कोटा भी इसमें दिया गया है कि कितने प्रतिशत जो होंगे, जैसे अनुसूचित जाति के लिए आठ सौ पिचहत्तर, अनुसूचित जनजाति के लिए छः सौ छप्पन, इसी प्रकार सामान्य वर्ग के लिए उनचालीस सौ चालीस सीटें। इसी प्रकार हम यदि इनका जोड़ करते हैं तो चौवन सौ इकहत्तर और जो तीन परसेंट निःशक्त जन हैं उनके लिए भी इस प्रकार का प्रावधान किया गया है। साथ ही वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.